ओम शांति। आज 25 जनवरी 2023 है और आज प्यारे बाबा के साकार रूप से चले हुए मधुर महावाक्यों को स्पष्ट करेंगी आदरणीय आशा दीदी। ओम शांति दीदी।
ओम शांति।
प्यारे बाबा ने हम बच्चों को कहा, मीठे बच्चे, बाप को याद करने की खूब मेहनत करो क्योंकि तुम्हें सच्चा सोना बनना है।
इसमें एक सवाल उठता है कि जबकि वो हमारे पिता हैं तो हमको याद करने में मेहनत क्यों लगती? पिता की याद तो स्वाभाविक होनी चाहिए, ये मेहनत क्यों? बाबा देखते हैं कि बच्चों को 2500 साल से डिस्ट्रैक्शन के संस्कार हैं। कोई भी छोटी-छोटी बात होती है तो उनका मन एकाग्र नहीं रहता, वो डिस्ट्रैक्ट होता है। इसलिए अगर हमें शक्तिशाली बनना है, अगर हमें कुछ प्राप्त करना है तो कंसंट्रेशन आवश्यक होती है। और यहाँ पे कंसंट्रेशन बाबा उस पर कहते हैं जो कि सर्व गुणों का, सर्व शक्तियों का सागर है, जिसके साथ सर्व संबंध है। तो उसको जितना याद करेंगे हम, उतनी हमारी आत्मा सोने तुल्य अर्थात गोल्डन एजेड होती जाएगी। क्योंकि बाबा के सिवाय ये चीज़ें और तो कहीं हैं नहीं। इसलिए बाबा कहते हैं इसमें मेहनत करो।
प्रश्न है, अच्छे पुरुषार्थियों की निशानी क्या होगी? जो अच्छे पुरुषार्थी होंगे वो कदम कदम श्रीमत पर चलेंगे। सदा श्रीमत पर चलने वाले ही ऊंच पद पाते हैं। बाबा बच्चों को सदा श्रीमत पर चलने के लिए क्यों कहता है? क्योंकि वही एक सच्चा सच्चा माशूक है, बाकी सब उनके आशिक हैं।
जब हमको ये समझ आ जाती है कि शिव बाबा सुप्रीम है, उससे और कोई ऊंचा नहीं है। जैसे कोई चीज़ को हम बहुत ही केयरफुली करना चाहते हैं तो हम कहते हैं इसमें जो एक्सपर्ट है उसकी एडवाइस चाहिए। ऐसे जो सारी इसमें सबसे ऊंचा है वो परमात्मा है, तो उसकी ही श्रीमत एडवाइस सबसे ज़्यादा वैल्यूबल है, सबसे ज़्यादा ऊंची है, सबसे ज़्यादा एक परफेक्ट है। इसलिए बाबा कहते हैं श्रीमत का पालन करना।
ओम शांति। ओम शांति का अर्थ तो नए व पुराने बच्चों ने समझा है। तुम बच्चे जान गए हो कि हम सभी आत्माएं परमात्मा की संतान हैं। परमात्मा है ऊंचे ते ऊंच और बहुत प्यारे ते प्यारा माशूक सभी का। बच्चों को ज्ञान और भक्ति का राज तो समझाया है। बाबा ने कहा ज्ञान माना दिन सतयुग त्रेता, भक्ति माना रात द्वापर और कलयुग। भारत की ही बात है, और धर्मों से तुम्हारा जास्ती कनेक्शन नहीं है। चौरासी जन्म भी तुम ही भोगते हो। फिर बाबा ने कहा कि भारत ही सबसे ऊंचे ते ऊंच अविनाशी है। भारत खंड ही स्वर्ग बनता है और कोई खंड स्वर्ग नहीं बनता।
भारत सबसे ऊंचे से ऊंचा भी है और भारत में रहने वाले हम बच्चे भी एक वक्त था जो सबसे ऊंचे से ऊंचे थे और आदि नंबर वन जन्म वाले थे, तो हमने ही पूरे चौरासी जन्म लिए हैं, बाबा बतलाते हैं।
वैसे परमपिता परमात्मा की महिमा और गीता की महिमा भी अपरंपार है, परंतु सच्ची गीता की। अभी बाप तुमको राजयोग सिखलाते हैं। ये गीता का पुरुषोत्तम संगम युग है। भारत ही फिर पुरुषोत्तम बनने का है। अभी वो आदि सनातन देवी देवता धर्म नहीं है, राज्य भी नहीं है। बाबा ने कहा कि अभी ये गीता आदि शास्त्र सब ख़त्म हो जाएंगे, बाकी सिर्फ देवी देवता धर्म ही रहेगा। बाकी सिर्फ देवी देवता धर्म ही रहेगा। ऐसे नहीं कि उनके साथ गीता भागवत आदि भी रहेगी, नहीं। प्रारब्ध मिल गई, सदगति हो गई, तो फिर कोई शास्त्र आदि की दरकार ही नहीं होगी। फिर बाबा ने कहा, बाप कहते हैं कि मैं कोई के अंदर को नहीं जानता हूँ, मेरा तो काम ही है पतितों को पावन बनाना, बाकी मैं अंतर्यामी नहीं हूँ। ये भक्ति मार्ग की उल्टी महिमा है। फिर बाबा ने हम बच्चों को कहा, मुझे बुलाते ही हैं पतित दुनिया में और मैं एक ही बार आता हूँ, जबकि पुरानी दुनिया को नया बनाना है। मनुष्यों को ये पता ही नहीं कि ये जो दुनिया है वो नई से पुरानी, पुरानी से नई कब बनती है। हर चीज़ सतो रजो तमो में ज़रूर आती है। मनुष्य भी एक जैसे होते नहीं। बालक पहले सतो प्रधान है, फिर युवा वृद्ध होते हैं, अर्थात रजो तमो में आते हैं। तो बाबा ने इस प्रकार पूरी साइकिल को भी बतलाया कि किस प्रकार बाबा एक ही बार जब दुनिया तमो प्रधान है तो आते हैं।
फिर बाबा ने कहा कि अब सतो प्रधान दुनिया स्थापन हो रही है। त्रिमूर्ति में भी ब्रह्मा विष्णु शंकर दिखाया है, उनका अर्थ कोई समझते नहीं है। वास्तव में कहना चाहिए त्रिमूर्ति शिव न कि ब्रह्मा।
हाँ, ये दुनिया में प्रसिद्ध है कि वो त्रिमूर्ति ब्रह्मा कहते हैं, कभी ब्रह्मा जी को चतुरानन भी कहते हैं और कभी पंचानन भी कहते हैं। ज़्यादातर त्रिमूर्ति उनके तीन मुख दिखाए जाते हैं। तो बाबा कहते हैं कि त्रिमूर्ति ब्रह्मा नहीं हो सकता है, हालांकि ब्रह्मा के द्वारा शिव बाबा तीनों ही कार्य करा रहे हैं। एक लिहाज से देखा जाए एक वक्त पर जो हमारे सम्मुख रहता है तो ब्रह्मा के द्वारा स्थापना का कार्य भी करा रहे हैं, ब्रह्मा के द्वारा श्रेष्ठ संस्कारों की पालना का कार्य भी करा रहे हैं और ब्रह्मा के द्वारा पुराने आसुरी जो विकर्म है हमारे उनके नाश का कार्य भी करा रहे हैं। तो कराने वाला है शिव बाबा, परंतु ब्रह्मा के द्वारा कराते हैं, इसलिए त्रिमूर्ति बता दी है।
फिर बाबा ने कहा कि गाते भी हैं परमपिता परमात्मा ब्रह्मा द्वारा ब्राह्मणों की स्थापना करते हैं। बाबा ने कहा कि भक्ति मार्ग में कोई बायोग्राफी ऑक्यूपेशन को नहीं जानते, तो ये जैसे गुड़ियों की पूजा हो जाती है। कलकत्ते में गुड़ियों की पूजा कितनी होती है, फिर उनकी पूजा कर खिला पिला कर समुद्र में डुबो देते हैं। शिव बाबा मोस्ट बिलवेड है। बाप कहते हैं मेरा भी मिट्टी का लिंग बनाकर पूजा आदि कर फिर तोड़ फोड़ देते हैं। सवेरे बनाते हैं, शाम को तोड़ देते हैं,
क्योंकि बायोग्राफी को नहीं जानते, उनके आत्मग्रंथ को नहीं जानते, इसलिए वो जैसे बनाया और उसको जब रखते हैं, स्थापना करते हैं, तो उसके साथ उनको कई नियमों की धारणा भी करनी पड़ती है। वह चूंकि वो नियम धारण नहीं कर पाते हैं इसलिए उसको डुबो देते हैं।
क्योंकि स्थापित करेंगे तो वो सारे नियम लंबे चलेंगे। अब आपने समझाया है हम सो का अर्थ ही है हम आत्मा सतयुग में सो देवी देवता थी, फिर हम सो क्षत्रिय, हम सो वैश्य, हम सो शूद्र बनी, अब फिर हम सो ब्राह्मण बने हैं हम सो देवता बनने के लिए। ये है यथार्थ अर्थ, वो है बिल्कुल रॉन्ग। बाप कहते हैं मनुष्य रावण की मत पर चल कितने झूठे हो गए, इसलिए कहावत है झूठी माया झूठी काया। सतयुग में ऐसे नहीं कहेंगे।
फिर बाबा ने हम बच्चों को कहा कि अच्छे पुरुषार्थी कदम कदम श्रीमत पर चल अच्छा पद पाएंगे। मैनर्स भी अच्छे चाहिए, दैवी गुण भी धारण करने हैं, वो फिर 21 जन्म चलेंगे। अब हैं सबके आसुरी गुण, क्योंकि पतित दुनिया है ना। तुम बच्चों को वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी भी समझाई गई है। इस समय बाप कहते हैं बच्चे याद की बहुत मेहनत करो तो तुम सच्चा सोना बन जाएंगे। फिर बाबा ने आज हमें वरदान दिया, विशेषता देखने का चश्मा पहन संबंध संपर्क में आने वाले विश्व परिवर्तक भव। एक दो के साथ संबंध व संपर्क में आते हर एक की विशेषता को देखो, विशेषता देखने की ही दृष्टि धारण करो। जैसे आजकल का फैशन और मजबूरी चश्मे की है, तो विशेषता देखने का चश्मा पहन लो, दूसरा कुछ दिखाई ना दे। जैसे लाल चश्मा पहन लो तो हरा भी लाल दिखाई देता है, तो विशेषता के चश्मे द्वारा कीचड़ को न देख कमल को देखने से विश्व परिवर्तन के विशेष कार्य के निमित्त बन जाएंगे।
ठीक है।
और स्लोगन है, परचिंतन और परदर्शन की धूल से सदा दूर रहो तो बेदाग अमूल्य हीरा बन जाएंगे। परदर्शन और परचिंतन,
ये दोनों चीज़ें जो हैं आत्मा की दुश्मन है, जो स्वचिंतन से, स्व अध्याय से, स्व पर अटेंशन रखने से हमको दूर ले जाती हैं। तो बेदाग हीरा बनना है तो पर को तो छोड़ना पड़ेगा।
तो ये थे बाबा के आज के मधुर महावाक्यों का स्पष्टीकरण। यदि आपके मन में कोई भी सवाल है तो उसे मैसेज करें या व्हाट्सएप करें double eight two six five double nine three zero nine पर, और इन प्रश्नों का उत्तर हम प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम में देने का प्रयास अवश्य करेंगे। ओम शांति।